Hello students, welcome to my YouTube channel Maths Idol. Myself doctor kavita gupta। बच्चों, आज मैं आपको जो हम matrix रिप्रेजेंटेशन कर रहे थे linear transformation सेक्शन 2.2 उसके एक्सरसाइज के कुछ क्वेश्चंस कराऊंगी। सो let us start. देखो बेटा, क्वेश्चन नंबर थ्री है फ्रेडबर्ग की बुक के अंदर पेज 84 पर कि let T be a linear transformation from R square to R cube. ठीक है, अब इसको डिफाइन कैसे किया गया? आर स्क्वायर है तो इसका जो भी एलिमेंट होगा वो ऑर्डर्ड पेयर होगा। Let it be of the form A one A two. तो जब वो आर क्यूब में जाएगा तो इस तरीके से वो ऑर्डर ट्रिपलेट बनाएगा। Beta is the standard order basis for R square. तो स्टैंडर्ड ordered basis क्या होता है आर स्क्वायर का? E one E two, E one is one zero and E two is zero one. And gamma is this, this gamma is the standard basis of, standard नहीं है sorry, gamma is the basis for R cube, right. Compute करना है आपको matrix representation of T with respect to gamma, और अगर अल्फा जो है हमारा हो जाए वन टू टू थ्री, अगर ये मेरा basis बन जाए आर स्क्वायर का, तो आपको कंप्यूट करना है matrix representation of T with respect to gamma जब alpha is the basis for the domain. Clear हो गया क्वेश्चन? ठीक है, तो अब हमें करना कैसे है, जैसा हमने प्रोसीजर आपको सिखाया था वही काम है कि पहले मैंने दोनों के basis लिख लिए, डोमेन का और कोडोमेन का। तो basis डोमेन का हमें दिया हुआ है एस ओ बी, मतलब स्टैंडर्ड ordered basis, ये मैंने खुद लिखा है, कोई वैसी नोटेशन नहीं है। स्टैंडर्ड ordered basis है आर स्क्वायर का, तो वो बीटा हो जाएगा ई वन ई टू। ठीक है, और गामा मुझे दिया हुआ है जो मैंने यहाँ लिखा है, ये गामा क्वेश्चन में गिवन है, मैंने इनके बस नाम रख दिए W one W two W three. ये हमें एक ordered basis दिया हुआ है आर क्यूब का, और टी हमारा इस तरीके से डिफाइंड है, T of A one A two is this one. तो अगर आपको याद हो तो हम matrix निकालने के लिए, मान लीजिए मुझे टी का matrix निकालना है, डोमेन में बीटा basis है और कोडोमेन का गामा basis है, अगर मुझे ये निकालना है तो what I will be doing is, मुझे T of elements of beta निकालना है। ठीक है ना, एलिमेंट्स ऑफ बीटा कौन कौन है, वी जो आपके ई वन ई टू है, या आप बोल देंगे वी वन वी टू है, उनका आप टी निकालेंगे, दो तरीके से निकालेंगे, एक तो बाय डेफिनेशन ऑफ टी, ठीक है, और दूसरा आप क्या करेंगे, इसको linear combination of elements of the co basis of codomain लिखेंगे। ठीक है, उससे आपको कोऑर्डिनेट वेक्टर मिलेगा। यही सिखाया गया था आपको। प्रोसीजर याद रख लो बेटा, फिर क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। तो हमने क्या किया, टी ऑफ बीटा का एलिमेंट कौन है, सबसे पहला ई वन, तो मैंने टी ऑफ ई वन निकाला। ई वन क्या है, वन जीरो, तो इसकी जगह वन जीरो फिट कर दिया। अब T of one zero by definition of T कैसे निकलेगा, ये देखो, जो हमने जहाँ मेरी पेंसिल है, जो डेफिनेशन हमें क्वेश्चन में गिवन है, इसमें ए वन की जगह वन रख देंगे और ए टू की जगह जीरो रख देंगे। तो इसमें डाला जब आपने तो इसको सॉल्व किया तो मुझे वन वन टू मिल गया। तो it means that one zero is map to one one two in R cube. ठीक है, और दूसरा हम कैसे निकालेंगे T of E one, by taking the linear combination of elements of basis elements of R cube. तो गामा का जो एलिमेंट है ना, गामा के एलिमेंट कौन है, W one W two W three, इसका लीनियर कॉम्बिनेशन, इसका लीनियर कॉम्बिनेशन कैसा होगा, A one W one plus A two W two plus A three W three. W one W two W three की वैल्यू डाल दी। कैसे आप कोऑर्डिनेट्स को सॉल्व करते हैं ये आपको मालूम है। हमने पहले ए वन को अंदर ले जाके मल्टीप्लाई कर दिया, फिर एक्स कोऑर्डिनेट एक्स में ऐड किया, वाई वाई में, जेड जेड में ऐड किया, और टी ऑफ ई वन मेरा ऊपर क्या आया था वन वन टू, तो उसको वन वन टू लिख दिया। Now comparing the x coordinate with x coordinate on both sides, similarly with y coordinate and z coordinate, तो मेरे पास ये तीन इक्वेशंस बन गई। Now I will solve these three equations and get the value of a one, a two and a three. तो उसके लिए आप मैट्रिक्स बना लीजिए। मैंने मैट्रिक्स बनाया, सबको कोफिशिएंट मैट्रिक्स बनाना आता है। पहले कॉलम में मैंने ए वन के कोफिशिएंट्स लिख दिए, फिर दूसरे में ए टू के, तीसरे में ए थ्री के कोफिशिएंट्स लिख दिए। और these are three equations in three unknowns, A one, A two, A three. तो मेरा यहाँ आ गया A one, A two, A three और राइट साइड आ गई मेरी वन वन टू। नाउ इसको सॉल्व करना है। इसको सॉल्व करने के लिए मैंने गॉस एलिमिनेशन मेथड का यूज़ किया, that I consider A augmented B matrix. This notation जहाँ मेरी पेंसिल है इसको बोलते हैं ए ऑगमेंटेड बी मैट्रिक्स, मतलब ए लिखो और उसके साथ ऑगमेंट कर दीजिए बी के एलिमेंट्स। तो बी के एलिमेंट थे वन वन टू, तो मैंने वो लिख दिया। Now I will reduce it into echelon form. तो इचेलॉन फॉर्म में इसको रिड्यूस करने के लिए हम डायगोनल के नीचे के सारे एलिमेंट्स को जीरो बना लेते हैं। तो डायगोनल के नीचे जीरो बनाने का क्या तरीका है, जो फर्स्ट एलिमेंट पहले वन होना चाहिए, जो मेरा ऑलरेडी वन है, इस वन की हेल्प से इसके नीचे वाला जो वन है, ये जहाँ मेरी पेंसिल है, इसे जीरो बनाएंगे। तो इसको बनाने के लिए मुझे क्या लगाना पड़ेगा, R two minus R one. तो मैंने R two minus R one किया, सेकेंड रो में से फर्स्ट रो माइनस करी तो मुझे ये मिल गया। क्लियर है बच्चों यहाँ तक? अब क्या होगा मेरे पास, यहाँ पे देखो, यहाँ पे तो ये सेकेंड रो आ गई और ये थर्ड रो आ गई। मुझे डायगोनल के नीचे के जीरो बनाने हैं, तो मुझे अब ये वाला वन जो है जहाँ मेरी पेंसिल है इसे जीरो बनाना है। इसको जीरो बनाने के लिए मैं क्या करूँगी, ऊपर वाले वन की हेल्प लूँगी। तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा, R three minus R two, ठीक है। तो मैंने R three minus R two किया तो मुझे ये मिल गया। Now you can see that कि डायगोनल के नीचे के सारे एलिमेंट मेरे जीरो बन गए हैं। तो अब मैं इसके ऊपर गॉस एलिमिनेशन आराम से लगा सकती हूँ। तो वो मैं कैसे लगाऊंगी, अब इसको दोबारा से इक्वेशंस के अंदर कन्वर्ट कर दीजिए। देखो ये ए वन के कोफिशिएंट है, ये ए टू के, ये ए थ्री के। फिर से इक्वेशन बनाओ, देखो one into A one plus zero into A two plus two into A three is equal to one. तो मेरे पास ये आ जाएगा, यहाँ से क्या आ जाएगा A two equal to zero, और यहाँ से क्या आ जाएगा three A three equal to two. तो ए थ्री की वैल्यू आ गई टू बाई थ्री, ठीक है। तो ये वाली ए थ्री की वैल्यू टू बाई थ्री आपने ये फर्स्ट वाली इक्वेशन में डाल दी और इसे सॉल्व कर दिया तो आपको ए वन मिल गया। तो मेरे पास कोऑर्डिनेट वेक्टर क्या आ गया टी ई वन का, जो मेरा पहला एलिमेंट था उसका कोऑर्डिनेट वेक्टर क्या आ गया, ए वन की value minus one by three, A two की जीरो और ए थ्री की टू बाई थ्री आ गई, ठीक है बच्चों। तो ये मेरा फर्स्ट कॉलम बनेगा जो मैट्रिक्स टी मुझे निकालना है, राइट। ऐसे ही अब आपने टी ई वन निकाला ना, तो अब आप टी ई टू निकाल लीजिए। टी ई टू क्या होगा, ई टू क्या था हमारा ज़ीरो वन, तो हमने ज़ीरो वन लिखा। अब ये कैसे आया, बाय डेफिनेशन ऑफ टी आया है। ये कहाँ से आया, by definition of T given in the question. ठीक है, तो क्वेश्चन में जो मुझे गिवन था उसमें ए वन ए टू की जगह पे मैंने क्या डाल दिया, ज़ीरो और वन डाल दिया। और दूसरा मैं कैसे निकालूंगी T E two, by taking the linear combination of W one W two W three. तो टी वन को मैंने लीनियर कॉम्बिनेशन लिया, तो ये मेरे स्केलर्स हैं B one B two B three. तो B one into W one plus B two into W two plus B three into W three. इसको आपने सॉल्व किया, ऊपर से माइनस वन जीरो वन की वैल्यू यहाँ सब्सटीट्यूट कर दी है टी ई टू की। इसको सॉल्व किया तो फिर से आपको इक्वेशंस मिल गई। इन इक्वेशन से आपने फिर से मैट्रिक्स बना लिया जैसा अभी एक्सप्लेन किया था। ठीक है, फिर से आप एक ऑगमेंटेड बी मैट्रिक्स लेंगे, उसको सॉल्व करेंगे by using Gauss elimination method, you will get the values of this B one B two B three. तो ये सब बच्चे मेरे ख्याल कर सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक है, देख लीजिए। तो मेरी B one B two B three की जो वैल्यूज़ आ गई हैं वो आ गई हैं माइनस वन, वन और ज़ीरो। तो ये कोऑर्डिनेट वेक्टर आ गया टी ई टू। ठीक है, तो मेरा जो मैट्रिक्स टी होगा, सबको नोटेशन याद है ये कैसे लिखी जाती है? देखो, if T is a linear transformation from V to W, तो वी का basis सपोज बीटा है और गामा का basis सपोज डब्ल्यू का basis अगर गामा है, तो मैं मैट्रिक्स किसका निकालती हूँ, जो डोमेन है उसको नीचे लिखेंगे डोमेन का basis, और को डोमेन का basis हम ऊपर लिखते हैं। ठीक है, तो ये हम निकालते हैं। तो इसको कैसे निकाला जाता है, यहाँ पे ये मैट्रिक्स कि जो बीटा के पास एलिमेंट्स थे V one V two V N तक जो एलिमेंट्स हैं, तो टी वी वन का coordinate vector first column, T V two second में, T V N last column आ जाएगा। तो आपका जो ये <clears throat> matrix है इस तरीके से यहाँ पे निकल जाता है, ये सबको याद होनी चाहिए। तो अब मेरे को इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, इस क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है T is from R square to R cube, इसका बीटा basis है, इसका गामा है। अब मुझे निकालना है टी बीटा गामा, तो मैं क्या करूंगी, यहाँ पर आर स्क्वायर का जो basis है उसके पास कौन कौन से एलिमेंट थे, ई वन ई टू, तो टी ई वन यहाँ आएगा और टी ई टू यहाँ आएगा, इसका कोऑर्डिनेट वेक्टर यहाँ आएगा और T E two coordinate vector यहाँ पर आएगा। और आप पहले ही स्टार्टिंग में बिना सॉल्व करे भी अगर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, आप कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर वो आपसे पूछ ले कि जो टी ये मैट्रिक्स आएगा इसका क्या ऑर्डर होगा, तो कैसे देखना है इसका ऑर्डर, पहले आर क्यूब की dimension देखेंगे, को डोमेन की dimension पहले देखनी है। आर क्यूब की dimension थ्री होती है और आर स्क्वायर की dimension टू है। तो मैंने आपको ये पहले भी सिखाया था कि जो मैट्रिक्स होगा उसका ऑर्डर क्या आएगा, dimension of codomain cross dimension of domain. ठीक है, तो यही काम हमने यहाँ पे किया। ये देखो, ये टी ई वन के वेक्टर कोऑर्डिनेट वेक्टर है, ये टी ई टू का कोऑर्डिनेट वेक्टर है। अब आप देख सकते हैं कि इसका ऑर्डर मेरा थ्री क्रॉस टू आया है, क्योंकि आपका को डोमेन की dimension थ्री थी और डोमेन की dimension टू थी। ठीक है, तो ये मेरा एक वेक्टर, ये मेरा मैट्रिक्स आ गया। अब उसने क्या किया, इस बीटा को जो कि स्टैंडर्ड ordered basis था इसको चेंज कर दिया, क्योंकि a vector space can have more than one basis. तो अब की बार उसने जो basis लिया वो अल्फा ले लिया, और अल्फा क्या है, वन टू और टू थ्री। तो उसने आपसे ये दिखाना चाहते हैं कि अगर हम basis को चेंज कर देते हैं तो क्या मैट्रिक्स चेंज हो जाता है? तो हमारा मैट्रिक्स अब क्या आएगा ये हम देख लेते हैं। तो हमने अब अल्फा के अकॉर्डिंग निकालेंगे तो करने का तरीका वही रहेगा। अब मेरा वन टू पहला वेक्टर हो गया और टू थ्री दूसरा वेक्टर है, तो मैं पहले टी ऑफ वन टू निकालूंगी, फिर टी ऑफ टू थ्री निकालूंगी और उनको कॉलम वाइज प्लेस कर दूंगी। तो मैंने टी ऑफ वन टू निकाला। टी ऑफ वन टू को निकालने के फिर से दो तरीके आपके, एक डेफिनेशन से और एक लीनियर कॉम्बिनेशन से निकालेंगे। तो लीनियर कॉम्बिनेशन किसका बनाएंगे, W one W two W three का। तो मैंने ये लीनियर कॉम्बिनेशन बना लिया where C one C two C three are scalars, और ये क्या है one one zero W one है, zero one one W two है, टू टू थ्री क्या है, डब्ल्यू थ्री है। तो इसका तुमने खोल लिया तो ये आ गया। टी ऑफ वन टू तुमने निकाला डेफिनेशन से, तो ए वन और ए टू की वैल्यू सब्सटीट्यूट करी। जब आपने ए वन को वन सब्सटीट्यूट कर दो, ए टू को टू कर दोगे तो ये आ जाएगा। इन दोनों को आपस में इक्वेट कर दिया तो आपको तीन इक्वेशंस मिल गई। तीनों इक्वेशंस को आपने सॉल्व किया by using Gauss elimination as before, बिल्कुल सेम तरीके से सॉल्व किया बेटा, देख लो आप यहाँ से। तो इसको सॉल्व करके जो हमें वैल्यूज मिली हैं वो मिली हैं minus seven by three, two और टू बाई थ्री। तो इस ये जो तीन मिली हैं values A one A two C one C two C three की, ये कोऑर्डिनेट वेक्टर बनाएंगे टी वन टू का। तो जो कोऑर्डिनेट वेक्टर बना है टी वन टू का, इसको फर्स्ट कॉलम में प्लेस कर देंगे मैट्रिक्स के अंदर, ठीक है। अब पहले हम टी टू थ्री भी निकाल लें जो हमारा basis का सेकंड एलिमेंट है। टी टू थ्री निकालने के लिए पहले डेफिनेशन में ए वन की जगह टू डाल दो और ए टू की जगह पे थ्री डाल दोगे तो ये आ जाएगा। फिर टी टू थ्री को लीनियर कॉम्बिनेशन बनाइए W one W two W three का, जिसमें ये D one D two D three क्या है मेरे लीनियर कॉम्बिनेशन में जो स्केलर्स चाहिए होते हैं ये वो हैं। फिर आपने दोनों को इक्वेट किया, फिर से दोबारा से इनकी इक्वेशंस बनाई। इक्वेशंस को सॉल्व करने के लिए आपने फिर से गॉस एलिमिनेशन लगा दिया, ठीक है। गॉस एलिमिनेशन लगा के जब आपने इसको सॉल्व किया तो आपको ये मिल गया कोऑर्डिनेट वेक्टर। अब आपने फिर से वही काम किया है बेटा, जो पहला एलिमेंट था आपका यहाँ पर टी ऑफ जो भी था पहला एलिमेंट, और यहाँ पर टी ऑफ टू थ्री के एलिमेंट लिखे हैं। पहला एलिमेंट क्या था हमारा टी ऑफ वन टू, ठीक है। तो टी ऑफ वन टू का कोऑर्डिनेट वेक्टर फर्स्ट कॉलम में, टी ऑफ टू थ्री का कोऑर्डिनेट वेक्टर सेकंड कॉलम में। तो ये आपका टी ऑफ मतलब matrix representation of T when the basis has alpha base, when the domain has alpha basis and codomain has gamma basis, तो ये निकल आया। तो आपने देखा कि अगर मैं अपना ordered basis चेंज कर लेती हूँ तो मेरा मैट्रिक्स भी चेंज हो जाता है कॉरस्पॉन्डिंग। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर है आपके पास बच्चों कि let T be a linear transformation, कहाँ से कहाँ पे दी हुई है आपको, M two cross two R. इसका क्या मीनिंग है? एम मतलब मैट्रिक्स, टू बाई टू मतलब मैट्रिक्स का ऑर्डर टू बाई टू है, आर मतलब उसके पास जो एंट्रीज आएंगी वो रियल नंबर्स होंगी। So it is the vector space of all two by two matrices with real entries, ठीक है। और पी टू आर क्या है आपके पास, पी मीन्स पॉलिनोमियल, टू मतलब degree less than equal to two, R मतलब real coefficient. So I am given the poly vector space of All the polynomials of degree less than equal to two with real coefficients. ठीक है, तो हमारे को ये एक मैपिंग दी हुई है जिसमें एम टू बाई टू की जगह पे हमने कोई टू बाई टू मैट्रिक्स डाला जो ए बी सी डी डल गया, और इधर इसने कॉरेस्पॉन्डिंग पॉलिनोमियल बनाना है इसकी इमेज ने, क्योंकि वो पी टू आर का एलिमेंट है, तो उसका एलिमेंट किस तरीके से पॉलिनोमियल बनेगा डिग्री टू का, इस तरीके से A plus B plus two D X plus B X square. ये क्वेश्चन में आपको गिवन है। बीटा और गामा हमें स्टैंडर्ड ordered basis दिए हुए हैं डोमेन और कोडोमेन के, तो सब बच्चों को याद होना चाहिए कि बीटा मतलब standard ordered basis of matrices क्या होता है और पॉलिनोमियल्स क्या होता है। पॉलिनोमियल्स का भी बहुत बारी आपने किया हुआ है, इससे पहले भी हमने बहुत क्वेश्चंस किए हैं, और फिर आपको उसकी मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन निकालनी है। तो सब बच्चे रिकॉल करो जरा कि M two by two cross ये एम मतलब मैट्रिसेस का जो basis है स्टैंडर्ड basis वो क्या होता है। देखिए अगर ये टू बाई टू है तो फोर एलिमेंट्स आएंगे इसके basis में, ठीक है, और वो कैसे आएंगे, हर बारी एक एक पोजीशन पे वन रखते जाओ। पहले मैंने फर्स्ट पोजीशन पे वन रखा तो वन जीरो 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 आ गया, फिर सेकंड पोजीशन पे वन रख दिया, फिर थर्ड पोजीशन पे वन रख दिया और फिर फोर्थ पोजीशन पे वन रख दिया। ये इसका स्टैंडर्ड ऑर्डर basis आ गया M two by two R का, ठीक है। तो अब मुझे क्या निकालना है, मुझे basis लिखना है पी टू आर का। पी टू आर का आप सबको पता है कि मुझे पॉलिनोमियल लिखने हैं, टू है पी टू है तो एक्स टू तक जाएंगे, तो वन एक्स एक्स स्क्वायर आ जाएगा, इसकी dimension मेरी थ्री हो जाएगी। अब सब बच्चे जरा एक बारी अपने आप बताओ मुझे कि इसका जो मैट्रिक्स बनना चाहिए उसका क्या ऑर्डर आना चाहिए। देखो two M two by two T is from M two by two R से पी टू आर, इसके basis में जितने एलिमेंट होंगे वो इसकी dimension बनेगी। तो इसके basis में कितने होंगे, आपको तो पता है कि पी एन आर है तो एन प्लस वन dimension होती है पॉलिनोमियल्स में, तो थ्री आएंगे, और इसके में जो मैट्रिक्स का ये ऑर्डर होता है टू बाई टू है तो फोर आएंगे, तो इसकी dimension आ गई फोर और इसकी dimension आ गई थ्री। तो जो मेरा मैट्रिक्स निकलेगा ये वाला, उसकी, उसका जो ऑर्डर होगा, उसका ऑर्डर ऑफ द मैट्रिक्स क्या होना चाहिए, ये मेरा क्वेश्चन है। तो ये होना चाहिए मेरा थ्री क्रॉस फोर, ठीक है, पहले कोडोमेन का फिर डोमेन का, तो थ्री क्रॉस फोर मैट्रिक्स आपका निकलेगा, ठीक है। तो हम थ्री क्रॉस फोर मैट्रिक्स निकालने के लिए हम मेहनत करेंगे। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, टी ऑफ जो आपका डोमेन का basis है उसका एक एक एलिमेंट लेते जाओ। तो डोमेन का क्या है, वन जीरो जीरो जीरो, तो T of one zero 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 निकालेंगे आप। पहले इसको निकालने के लिए पहले डेफिनेशन का इस्तेमाल करेंगे। ये देखो ए को वन डाल दो, बी सी और डी तीनों को जीरो डाल दोगे इसके अंदर एक्सप्रेशन में, तो क्या आ जाएगा, ए की जगह वन आ जाएगा, बी की जगह जीरो, डी की जगह पे जीरो और यहाँ पे भी बी की जगह पे जीरो आ जाएगा, तो आपका फाइनल आंसर वन आ जाएगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ डाल दिया, आप देख सकते हैं कि ये आया। और टी ऑफ दिस निकालने के लिए मुझे अब क्या करना है, इसे लीनियर कॉम्बिनेशन बनाना है। किसका linear combination, basis elements of codomain. Codomain का basis एलिमेंट क्या है, वन एक्स एक्स स्क्वायर। इसके, इसका लीनियर कॉम्बिनेशन, लीनियर कॉम्बिनेशन का मतलब जितने वेक्टर है उन सबको उतने स्केलर से मल्टीप्लाई करके ऐड कर दो। हमने कर दिया, इनको कंपेयर किया कोफिशिएंट्स को, तो आपको मिल गया।
ए वन की वैल्यू वन, ए टू की ज़ीरो और ए थ्री की ज़ीरो आ गई। तो कोऑर्डिनेट वेक्टर क्या आ गया इसका, वन ज़ीरो ज़ीरो। अब ये जो वन ज़ीरो ज़ीरो आया ना, इसको फर्स्ट कॉलम में प्लेस करना है हमें, ठीक है। तो जो मैट्रिक्स मेरा आएगा उसका फर्स्ट कॉलम होगा वन ज़ीरो ज़ीरो। अब आपने क्या किया, सेकंड एलिमेंट उठाया, किसका उठाया, बीटा का सेकंड एलिमेंट क्या था, ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो। इसको पहले आप क्या करेंगे, ए की जगह ज़ीरो, बी की जगह पे वन, सी की जगह ज़ीरो और डी की जगह ज़ीरो डाल दीजिए इन डेफिनेशन ऑफ टी, तो मेरे पास ये आ जाएगा। क्लियर है? आगे क्या करना है हमें, one plus zero x plus one x square आ गया। अब दूसरा आपने क्या करना है, इसको लीनियर कॉम्बिनेशन बनाएंगे of the basis elements of codomain. तो लीनियर कॉम्बिनेशन के लिए मैंने स्केलर्स ले लिए B one B two B three, तो हमने इसका लीनियर कॉम्बिनेशन बनाया comparing the coefficients of the constant term x and x square on both the sides, तो हमारे पास B one B two B three ये आ गए, तो इससे इसका कोऑर्डिनेट वेक्टर बन गया वन ज़ीरो वन। इसी तरीके से आप चारों एलिमेंट्स का निकाल लीजिए आंसर। तो अब मैंने थर्ड एलिमेंट लिया ज़ीरो वन ज़ीरो ये आ गया ज़ीरो ज़ीरो, तो इसमें आप सी को वन ले लीजिए, बाकी ए बी और डी तीनों को ज़ीरो ले लेंगे तो आपके पास ये आ जाएगा। जब इसे लीनियर कॉम्बिनेशन बनाएंगे तो ये लीनियर कॉम्बिनेशन इस तरीके से बन जाएगा, तो इससे क्या मिल गया, ज़ीरो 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 मिल गया आपको। तो ये मेरा थर्ड कॉलम वेक्टर बन गया, ठीक। लास्ट एलिमेंट है आपका ज़ीरो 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 वन, ठीक है। तो इसमें क्या करेंगे, डी को वन डालेंगे, ए बी और सी तीनों को ज़ीरो डाल देंगे तो आपको ये मिल जाएगा। इसको लीनियर कॉम्बिनेशन बनाएंगे, जब लीनियर कॉम्बिनेशन बनाया वन एक्स एक्स स्क्वायर का, तो हमने लीनियर कॉम्बिनेशन ऐसे बना लिया, दोनों को कंपेयर कर लिया तो ये आ गया, तो कोऑर्डिनेट वेक्टर बन गया ज़ीरो टू ज़ीरो, ठीक है। तो टी ऑफ दिस आ गया आपके पास, ये हमने ये, ये हमारा फर्स्ट वाला कॉलम कोऑर्डिनेट वेक्टर है, ये सेकंड एलिमेंट का कोऑर्डिनेट वेक्टर है, ये थर्ड का और ये फोर्थ का। आप सब देख सकते हैं कि हमारा ऑर्डर क्या आया है, थ्री बाय फोर, जो हमने एग्री किया था पहले कि थ्री बाय फोर आना चाहिए, तो मेरा ऑर्डर थ्री बाय फोर ही आया है। ठीक है बच्चों, बच्चों ये क्वेश्चन ना ऑब्जेक्टिव टाइप में आ जाता है कि इसका कितना ऑर्डर आएगा, जो बिना सॉल्व करे ही आप निकाल सकते हैं, राइट। तो बच्चों बाकी के क्वेश्चंस भी एक्सरसाइज के इसी तरीके के हैं, तो I hope कि आप सब बच्चे कर सकते हैं प्रैक्टिस इसकी। ठीक है बच्चों, तो नेक्स्ट क्लास में नया सेक्शन स्टार्ट करेंगे, सेक्शन 2.3। टिल देन पढ़ाई करते रहें, ऑल द बेस्ट।